हेलो फ्रेंड्स तो आज हम लोग निकल चुके हैं science city के लिए, जो कि एक science म्यूज़ियम है। हम लोग अभी ahmedabad में हैं और यहाँ से जहाँ से हम जा रहे हैं वहाँ से science city करीब 28 किलोमीटर्स है। It will take around one hour to reach science city. और रोड्स में थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ट्रैफिक है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक भी नहीं था उस दिन। एंड सैटरडे था उस दिन जिस दिन हम लोग गए थे। एंड सैटरडे के दिन हमें पता चला कि वहाँ पे जो टिकट का कॉम्बो जो अवेलेबल होता है वो थ्री फिफ्टी रुपीज़ का है। And Monday to Friday, I guess Tuesday to Fridays में जो होता है वो टिकट जो अवेलेबल होता है फोर नाइन्टी नाइन का एक कॉम्बो टिकट है, उसमें और भी कई चीज़ें इंक्लूडेड होती है। तो वैसे आप ऑनलाइन भी टिकट ले सकते हैं। यहाँ पे हम science city पहुँच चुके हैं, आप देख सकते हैं पार्किंग काफ़ी बड़ा है science city में, तो पार्किंग की ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ हम टिकट ले चुके हैं अपनी। और यहाँ पे ऑनलाइन भी टिकट्स अवेलेबल है, आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। यहाँ पे एंटर होने के बाद आपको आगे जाके एक बड़ा सा फ्लैग, जो इंडियन फ्लैग है वो है वहाँ पे, काफ़ी बड़ा फ्लैग था। मेरे भाई ने काफ़ी सेल्फीज़ वगैरह वहाँ पे खींचे, थोड़े से फोटोग्राफी करी वहाँ पे। और एरिया science city का काफ़ी बड़ा है, so be ready to walk and walk around. बहुत ज़्यादा आपको चलना पड़ेगा वहाँ पे, सब चीज़ें काफ़ी दूर दूर है। फिर ये नेचर पार्क था, यहाँ पे हम लोग अंदर तब गए नहीं, थोड़ी देर के बाद हमने सोचा हम जाएँगे। पहले हम एक्वेटिक गैलरी जो है वहाँ की, aquarium एंड ऑल फिशेस, वो घूम के आते हैं हमने सोचा। तो वहाँ पे एस्केलेटर्स है नीचे जाने के लिए, वो नीचे बना हुआ है aquarium जो पूरा है। अंदर जाने के बाद यहाँ पे काफ़ी वैरायटीज़ ऑफ फिशेस रखे हुए हैं। और पहले एंट्री पे ही आपका जो टिकट वगैरह है वो प्रॉपरली ये लोग चेक करते हैं। अंदर जाने के बाद आपको डिफरेंट वैरायटीज़ ऑफ फिशेस दिखेगी। यहाँ पे रूफ, अ, जो है वहाँ पे भी aquarium टाइप बनाया हुआ है, वहाँ पे भी अलग-अलग फिशेस रखी हुई है, तो पूरा रूफ कवर्ड है ऐसे फिशेस के aquarium. फिर साइड में दोनों तरफ आपको डिफरेंट डिफरेंट फिशेस दिखेंगी। और जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं आउट लाइक, अ, जिसने आउट ऑफ इंडिया, अ, aquarium जो एक्वेटिक वर्ल्ड होता है वो विजिट नहीं किया हुआ है, तो उनके लिए तो ये एक्सपीरियंस काफ़ी फैसिनेटिंग रहने वाला है। And it is worth watching once at least. तो एक बार तो science city आना बनता है। और एरिया, ये जो अंदर का एरिया है वो भी बहुत बड़ा है। यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है फिशेस के बारे में, डिफरेंट टाइप्स ऑफ शार्क्स है। ये जो शार्क है उसके साथ उसका जो छोटा सा बेबी था वो उसी के साथ घूम रहा था। यहाँ पे डिफरेंट ये वैरायटी जो है फ़िश की, ये बहुत अलग लगी मुझे, इसलिए मैंने इसका वीडियो कैप्चर किया था। छोटा सा उसका भी बेबी उसके साथ घूम रहा था।
एंड आगे जाके आप ये ब्लैक फ़िश थी, आगे ये जो फ्रॉग है ये पूरा ऐसे लग रहा था प्लास्टिक से बना हुआ है फ्रॉग जो है, और ऐसे लग रहा था, पहले तो लगा कि ये मरा पड़ा है। It was not at all moving, it was like statue, but ये रियल था और मतलब ज़िंदा था। तो काफ़ी अलग था ये चीज़ भी। यहाँ पे स्टार फिश है, जो स्टार फिश है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है, उसका फोटोग्राफी करना, उसका वीडियो लेना, मुझे उसमें काफ़ी डिज़ाइंस दिखते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है मुझे वो। फिर आगे जाके ये पेंगुइन्स आपको दिख रहे हैं, यहाँ पे पेंगुइन्स के भी हमने काफ़ी वीडियोस लिए, काफ़ी मज़े किए उनके साथ भी। हम लोग एक शॉट के लिए वेट कर रहे थे कि ये पेंगुइन कब ऊपर जाएगा और वहाँ से वो जंप जो लगाते हैं, छोटा सा उनका क्यूट सा, ऐसे बहुत क्यूट मोमेंट्स होते हैं उनके जो पेंगुइन के होते हैं। तो अच्छा लगा इनको देख के भी, बहुत मज़ा आ रहा था हमको। तो हम लोग उस शॉट का वेट कर रहे थे और फाइनली एक पेंगुइन ने जाके, आगे जाके आपको दिखेगा कि एक पेंगुइन का हमने छोटा सा एक कैप्चर किया है, वो जब जंप कर रहा था। एंड इन्हीं के साथ हमने काफ़ी टाइम स्पेंड किया वहाँ पे, बहुत अच्छा लग रहा था वो जब इधर से उधर जा रहे थे, उनके मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा क्यूट होते हैं। अब ये दो पेंगुइन्स हैं, उनका मुझे कैप्चर करना था, मुझे लगा वो थोड़ा सा अच्छे से जंप करेंगे, बट उन्होंने काफ़ी स्विफ्ट वो अंदर चले गए एकदम से, तो इतना इनका जंप कुछ मुझे वो नहीं लगा, बट हाँ मतलब बहुत मज़ा आया हम लोगों को वहाँ पे। आप देख सकते हो अभी they are ready to jump और ये वो पानी में चले गए ऐसे ही। फिर हमको यहाँ पे आगे रोबोटिक्स जो गैलरी है वो वहाँ पे जाना था और ये आप देख सकते हो वॉली जैसे कि है, तो ये रो, कुछ रोबोट्स अलग-अलग ऐसे ट्रांसफार्मर का एक था आगे और अलग-अलग इनका जो robot है वो रखा हुआ था। तो काफ़ी रोबोटिक गैलरी जो एंटर करते हैं उसी के बाहर इन्होंने ऐसा रखा हुआ है। काफ़ी स्टूडेंट्स भी आए हुए थे वहाँ पे, जो अलग-अलग स्कूल के पिकनिक्स होते हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स थे वहाँ पे। और स्टूडेंट्स के लिए कुछ अलग से डिस्काउंट भी है शायद वहाँ पे टिकट्स पे, और स्टूडेंट्स को obviously it is worth coming. यहाँ पे एंटर होने के बाद जो रोबोटिक्स गैलरी है वहाँ पे एक छोटा सा क्यूट सा robot रखा हुआ है जो कि आई कांटेक्ट से शायद काम करता है। आई कांटेक्ट जैसे उसका हो जाता है वैसे उसकी गर्दन जो है वो हिलने लगती है। फिर हम लोगों ने वहाँ पे इंक्वायरी करने के बाद पता चला कि यहाँ पे गाइडेड टूर भी होता है जो कि हर एक घंटे में होता है, दो बजे, तीन बजे, चार बजे। तो that guided tour is must because अगर आप विदाउट गाइड जाओगे तो ये जो robot आपको अभी यहाँ पे robot सॉकर जो चल रहा है, गेम चल रहा है, तो ये आपको हिल रहा है ऐसे, मतलब खेल रहे हैं गेम सारा, robot खेल रहे हैं। तो अगर आप विदाउट गाइड जाते हो वहाँ पे देखने के लिए तो they will be just, मतलब वहाँ पे रखे हुए होते हैं वो, वो तब चल नहीं रहा होता है robot जो है, कोई भी robot नहीं चल रहा होता है।
तो मेक श्योर कि आप गाइड के साथ जाएँ और हर एक घंटे में इनका जो टूर होता है उसी के साथ आप पूरा रोबोटिक गैलरी जो है इनका विज़िट करें। यहाँ पे ये robot जो है वो बैडमिंटन खेल रहा है, तो ये तो बहुत ही मज़ेदार था देखने के लिए, बहुत मज़ा आ रहा था हमको, बहुत उसका जो प्रिसिशन था बहुत ज़्यादा अच्छा था वो। यहाँ पर ये एग्रीकल्चरल रोबो है जो कि फील्ड्स में काम आता है, जो स्प्रेइंग एंड वो सब पेस्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स जो भी स्प्रे करना है। फिर robot डांस आ जाता है आगे आपको देखने को मिल रहा है। ये इतना फास्ट डांस नहीं कर रहे थे रोबो, मैंने ही वीडियो जो है तो वो थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था। तो मज़े आए ये डांस भी देखने में उनका जो है मतलब। और यहाँ पे हम लोग नेचर पार्क में हमने थोड़ी सी फ़ोटोग्राफी करी। फिर हम लोग बहुत ज़्यादा हमको भूख लग गई थी, हम लोग अमूल कैफ़े जो था वहाँ पे कैफ़े भी है दो तीन, हैवमोर का है एक और उनका रोबो कैफ़े है, तो हम लोग अमूल कैफ़े आ गए थे और हमने थोड़ा सा फास्ट फूड एंजॉय किया वहाँ पे, जो कि ठीक ठाक था, not so bad not so good. और ऐसा रहा हमारा science city का आज का दिन। So thank you friends for watching, thanks a lot.